पॉडर लेके ये चारो तरफ पे उंगलियों में लगा देंगे उसके बाद ये उंगली की जो रूट है रूट जड़ उसमें ऐसे ऐसे 15-20 बार रबिंग करना है इस साइट भी ऐसे रबिंग करना है होरिजॉंटल ऐसे ऐसे वर्टिकल नहीं करना है खाली रूट जड़ पे यहां से डियागनोसिस हो जाता है यह तो यह स्टमक पॉइंट है इस टमक में जिसको प्राब्लम रहता है यह बहुत दरद होता है यह दोनों पैंक्रियास के पॉइंट है यह जैसे शुगर वाले होंगे यह पैंक्रियास में प्राब्लम होगा तो यह से ट्विस्ट करने स कापित दरद हो गई यह और यह उंगली पैंक्रियास को डागनेसिस करने के लिए यह गॉल ब्लेडर के लिए है लेफ्ट हैंड में यह गॉल ब्लेडर इनको गॉल ब्लेडर में कुछ तकलीफे करके बहुत ज्यादा दुख रही है वहर केसी को गॉल स्टोन डेबलप हो जात से ना तुम से तो खोले जाएंड रगड नी पड़े चमड़ी वी को डेमेज नहीं हो से लिए यह लीवर का है यह लीवर पॉइंट है यह इंटनल आर्गन के पॉइंट है लेडिज जेंट यह चोटी उंगली यह लेफ्ट लेफ्ट पैर में हो गया यह यह देखे यह प्राब्लम हो सर्वाइकल हो तो यहाँ पर ऐसे ट्वीस्ट करना है लेकिन ज्यादा प्रेशर नहीं नहीं हब रहिंग करना है यह खाली चेक